रॉकवेल, जो अब बोइंग है, B-1B Lancer एक लंबी दूरी वाला सुपरसोनिक भारी बम वर्षक है। मूल रूप से 1970 के दशक में परमाणु मिशनों के लिए डिजाइन किया गया था। इसे बाद में पारंपरिक युद्ध के लिए परिवर्तित कर दिया गया था। B-1B में परिवर्तनशील स्वीप पंख हैं जो उच्च ऊंचाई पर सुपरसोनिक गति और निम्न स्तर पर स्थिरता, उच्च सबसोनिक गति प्राप्त करते हैं। इसकी प्रभावशाली पेलोड क्षमता, उन्नत एवियोनिक्स और लंबी दूरी इसे विभिन्न प्रकार के युद्ध सामग्री पहुंचाने के लिए एक दुर्जेय मंच बनाती है। आधुनिकीकरण ने इसके एवियोनिक्स, रडार और हथियार प्रणालियों को बढ़ाया है, इसे 21वीं सदी में प्रासंगिक बनाए रखा है। इसकी बहुमुखी प्रतिभा इसे रणनीतिक बमबारी और निकट हवाई सहायता करने की अनुमति देती है। B-1B Lancer वैश्विक स्तर पर शक्ति का अनुमान लगाते हुए यूएसएएफ के बम वर्षक बेड़े का एक प्रमुख घटक बना हुआ है। यह अमेरिकी इंजीनियरिंग और वायु शक्ति के प्रमाण के रूप में खड़ा है। B-1B Lancer में दुर्जेय विनिर्देश हैं जो इसे आसमान में एक सच्ची ताकत बनाता है। इसकी अधिकतम गति मच 1.2 से अधिक है, दुश्मन के हवाई क्षेत्र में तेजी से प्रवेश की अनुमति देता है। 5000 समुद्री मील से अधिक की दूरी के साथ बिना ईंधन भरे इसकी अंतर महाद्वीपीय पहुंच है। B-1B की ताकत इसकी पेलोड क्षमता में निहित है, पचहत्तर हजार पाउंड से अधिक आयुध ले जाना। इसका उन्नत एवियोनिक्स सूट लक्ष्यीकरण, नेविगेशन और संचार को बढ़ाता है। ऑनबोर्ड रडार कई लक्ष्यों का पता लगाता है और उन्हें ट्रैक करता है, जबकि इलेक्ट्रॉनिक प्रतिवाद वायु रक्षा के खिलाफ रक्षा करते हैं। ये प्रगति B-1B Lancer को शक्ति का अनुमान लगाने और हवाई श्रेष्ठता प्राप्त करने के लिए एक दुर्जेय मंच बनाती है। B-1B Lancer Bharat को महत्वपूर्ण रणनीतिक लाभ प्रदान कर सकता है। इसकी सीमा भारत की परिचालन पहुंच का विस्तार करेगी, जो हिंद महासागर क्षेत्र के लिए महत्वपूर्ण है। B-1B की बहुमुखी प्रतिभा निरोध से लेकर सटीक हमलों तक अद्वितीय मिशन लचीलापन प्रदान करती है। उन्नत एवियोनिक्स और हथियार प्रणालियां भारत को तकनीकी बढ़त प्रदान करेंगी। इसका परिष्कृत रडार और इलेक्ट्रॉनिक प्रतिवाद स्थितिजन्य जागरूकता और उत्तरजीविता को बढ़ाता है। ओपन आर्किटेक्चर डिजाइन स्वदेशी हथियार प्रणालियों के एकीकरण की अनुमति देता है, जिससे रणनीतिक स्वायत्तता को बढ़ावा मिलता है। अधिग्रहण की चुनौतियां, लागत, रसद और भू राजनीतिक विचार। B-1B बम वर्षकों के बेड़े को प्राप्त करना और उसका संचालन करना महंगा होगा, जिसका असर अन्य रक्षा कार्यक्रमों पर पड़ेगा।
ऐसे परिष्कृत विमानों के रखरखाव के लिए एक मजबूत आपूर्ति श्रृंखला और तकनीकी विशेषज्ञता की आवश्यकता होती है। भारत को स्पेयर पार्ट्स और रखरखाव के लिए विश्वसनीय नेटवर्क की आवश्यकता होगी। संभावित रूप से विदेशी भागीदारों पर निर्भर रहना होगा। अधिग्रहण के भू राजनीतिक निहितार्थ होंगे, जिसके लिए अंतर्राष्ट्रीय संबंधों को सावधानीपूर्वक नेविगेट करने की आवश्यकता होगी। प्रौद्योगिकी हस्तांतरण समझौते और राजनीतिक संवेदनशीलताएं महत्वपूर्ण बाधाएं पैदा कर सकती हैं। वर्तमान स्थिति और व्यवहार्यता एक जटिल समीकरण। 2024 तक भारत को B1B Lancer बेचने के बारे में कोई आधिकारिक चर्चा नहीं हुई है। अमेरिका उन्नत सैन्य प्रौद्योगिकियों के निर्यात को लेकर सतर्क है, खासकर गैर सहयोगियों को। यूएसएएफ ने 2030 के दशक के मध्य तक B-1B बेड़े को हटाने की योजना बनाई है, जिससे उपलब्धता अनिश्चित हो गई है। अमेरिका बी इक्कीस रेडर जैसे नए प्लेटफार्मों के साथ अपने स्वयं के बम वर्षक बेड़े के आधुनिकीकरण को प्राथमिकता दे सकता है। राजनीतिक संवेदनशीलता और तकनीकी जटिलताएं इस तरह के सौदे में महत्वपूर्ण बाधाएं पेश करती हैं। निष्कर्ष, व्यावहारिक वास्तविकताओं के साथ रणनीतिक लाभों को संतुलित करना। B एक B Lancer भारत की शक्ति प्रक्षेपण और क्षेत्रीय प्रभाव को बढ़ा सकता है। हालांकि वित्तीय लागत, तार्किक जटिलताएं और भू राजनीतिक असर बहुत अधिक हैं। भारत को आर्थिक और राजनीतिक लागतों के मुकाबले रणनीतिक लाभों का वजन करना चाहिए। विमान की उपलब्धता की अनिश्चितता व्यवहार्यता को जटिल बनाती है। भारत को स्थायी रक्षा आधुनिकीकरण के लिए स्वदेशी विकास और अंतर्राष्ट्रीय सहयोग सहित वैकल्पिक विकल्पों का पता लगाना चाहिए।